Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो क्लास चल रही है KVS PGT MATHS का हम पेपर सॉल्व कर रहे हैं और ये आपका 2023 का जो एग्जामिनेशन हुआ था, ओके, एटीन्थ ऑफ फरवरी को, तो उसका हम क्वेश्चन पेपर यहाँ पर सॉल्व करवा रहे हैं। इसके पहले हमने आपको एक लेक्चर इस पर क्वेश्चन पेपर कर करवा दिया था जिस पर काफ़ी सारे क्वेश्चन सॉल्व किए थे। कल इस क्वेश्चन को हमने छोड़ दिया था। देखिए क्वेश्चन नंबर 100 जो है, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, the point four comma one undergoes the following two successive transformation, reflection about the line y equal to x and translation through a distance of 2 unit along the positive x axis. तो सबसे पहले एक चीज़ ये देख लीजिए <clears throat> कि आप अगर किसी लाइन का y इक्वल टू एक्स के अबाउट अगर आप, अ, इमेज लेते हैं, इमेज मतलब कि इसका आप, अ, रिफ्लेक्शन लेते हैं, तो x की जगह y हो जाएगा, y की जगह x हो जाएगा। तो फोर कॉमा वन का जो ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, वन कॉमा फोर हो जाएगा। सबसे पहली चीज़, ओके, वन कॉमा फोर हो जाएगा जो आपका रिफ्लेक्शन बनेगा। और वन कॉमा फोर के बाद देखिए रिफ्लेक्शन तो कर दिया अपन ने, मतलब इसका प्रतिबिंब ले लिया है y इक्वल टू एक्स के रिस्पेक्ट में। दूसरा जो पार्ट कह रहा है कि translation through a distance of 2 unit, मतलब कि 2 यूनिट से इसको जो है आप शिफ्ट कर रहे हो, 2 इकाई का, है ना, धनात्मक एक्स, एक्स अक्ष पर 2 इकाई का आप ट्रांसफर कर रहे हो। मान लो आपके पास ये पॉइंट है फोर कॉमा वन, अब आप फोर कॉमा वन को जो है, सॉरी फोर कॉमा वन नहीं था, वन कॉमा फोर था। मान लीजिए ये पॉइंट आपके पास वन कॉमा फोर है और वन कॉमा फोर को आप 2 यूनिट आगे शिफ्ट कर रहे हो तो ये पॉइंट कितना हो जाएगा, थ्री कॉमा फोर हो जाएगा, क्योंकि एक्स कोऑर्डिनेट में इसमें 2 की वृद्धि हो जाएगी, 2 बढ़ जाएगा। सो आंसर कितना बनेगा इसका, थ्री कॉमा फोर। तो करेक्ट ऑप्शन इसका थ्री कॉमा फोर है। ओके, सो ये यहाँ पर ये ऑप्शन 3 नंबर जो दिया है ये किसी स्टूडेंट का ये गलत है कि स्टूडेंट ने किया है। ओके, यहाँ पे इसको 0 मिलेंगे। करेक्ट आंसर इसका कितना है, करेक्ट आंसर इसका है थ्री कॉमा फोर। तो देखिए इतने सरल सरल क्वेश्चंस होते हैं मगर फिर भी बच्चे गलती करके आते हैं। एग्ज़ाम का प्रेशर जो होता है अलग टाइप का हुआ करता है। तो आप कोई भी एग्ज़ाम दे, सबसे पहले उसकी आप स्ट्रैटेजी बनाइए कि उसकी स्ट्रैटेजी क्या होगी। जैसे KVS हो गया, NVS हो गया, इन सब में आपके पास में टाइम बहुत प्रॉब्लम करता है। ओके, तो टाइम मैनेजमेंट इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। आप ये मत सोचिए कि आपको 180 में से 180 आपको सही करने हैं। <clears throat> ओके, 180 क्वेश्चन है, 180 में से 180 लगाने का प्रयास तो निरर्थक है, बिल्कुल भी मत लगाइए। ओके, 160, अ, भी बहुत बड़ी बात होती है। 140 के अगर आसपास आपका यदि, उम, आ जाते हैं तो आप श्योर साठ बहुत सेफ कंडीशन में हैं। तो इसलिए हमें स्ट्रेटजी के अलोंग काम करना चाहिए और इसीलिए स्ट्रेटजी के लिए मैं कहता हूँ कि आप लोग मॉक पेपर लगाइए। मॉक पेपर लगाने से सही स्पीड आती है, ये समझ में आता है कि पेपर कैसा आएगा और हमें किस तरीके का क्वेश्चन सॉल्व करना है। चलिए एनीवे आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। कल हम लोगों ने ये सारे कर लिए थे, आज आगे करेंगे। यस, ये क्वेश्चन भी हो गया था। देखिए इतना सरल क्वेश्चन है, अब इसको बहुत सारे बच्चे गलत करके आए हैं। जैसे इसमें कह रहा है number of ways in which 11 player can be selected from 20 players. Okay, Including always including one of them and excluding three of them. तो सबसे पहले तीन को तो बाहर निकाल दो, तो तीन बाहर निकल गए तो कितना बन गया सत्रह सी सिलेक्ट करने करने हैं इलेवन करने हैं। अब तीन बाहर निकल गए, अब कह रहा है कि एक तो हमेशा हमें इंक्लूड हो रहा है, तो वो परमुटेशन में भला भाग क्यों लेगा कॉम्बिनेशन में, तो सत्रह में से वो एक माइनस हो गया तो सिक्सटीन और सी, अब आपको कितने सेलेक्ट करने हैं टेन को, तो सिक्सटीन सी टेन इसका करेक्ट आंसर है। ओके, तो ये भी क्वेश्चन बहुत सारे बच्चों ने गलत किया है। ओके, इसका जैसे यहाँ पर ऑप्शन स्टूडेंट ने कितना दिखाया है, टू दिखाया है। ओके, कितना दिखाया है यहाँ पे आंसर टू दिखाया हुआ है, जो कि बिल्कुल गलत है, टू नहीं है इसका आंसर, इसका आंसर थ्री है correct answer. Okay, sixteen C ten. तो जब आप एग्जाम में जाते हैं तो ट्रेमेंडस एग्जाम प्रेशर में स्पीड की वजह से गलत हो जाता है। ये भी क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स ने गलत किया है, इसका आंसर टू लगा दिया है, जबकि कल मैंने बताया था कि इसकी जो रैंक होगी वो थ्री होगी। कल बड़े आराम से इसकी रैंक अपन की क्या निकली थी, थ्री निकली थी। केवल यही वाला जो डायगोनल है, ये वाला डायगोनल जो हो जाएगा रैंक क्या दे देगा, थ्री दे देगा। तो बहुत आराम से दिख रहा कि उसकी रैंक थ्री आ रही है। When then eigen values, eigen vector वाला एक क्वेश्चन देखिए, इसमें जो स्टूडेंट ने किया था आइगन वैल्यूज़ निकालनी थी, देखिए क्या इसमें देखता हूँ मैं चेक कर रहा हूँ। हाँ, इसमें देखिए ऑप्शन नंबर वन निकाला है, मतलब स्टूडेंट से कहीं ना कहीं गलती हुई है। ओके, यहाँ पर <clears throat> ऑप्शन नंबर वन नहीं है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर कौन सा आएगा, टू, ऑप्शन नंबर थ्री आ रहा है, टू कॉमा फोर। ओके, तो वन हंड्रेड एट का ऑप्शन नंबर थ्री होना चाहिए, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड एट, जी हाँ, वन हंड्रेड एट का ऑप्शन नंबर थ्री सही है। तो ये भी एक बहुत बड़ी मिस्टेक हो जाती है और ये टाइम की वजह से या एग्ज़ाम प्रेशर की वजह से ही हुई है। चलिए अब आगे करते हैं, आगे के क्वेश्चन करेंगे आज। ओके, चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कल जहाँ तक करा दिया था उसके आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे क्वेश्चन नंबर 111 देखते हैं। कह रहा है in in a class test mathematics seven student obtain ten forty five thirty five forty three twenty five forty six and fifteen marks, the mean deviation from the median. आपको बताना है कि मीन डेविएशन मीडियन से कितना निकलेगा। तो सबसे पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा, यहाँ पर आपको इसका मीडियन निकालना पड़ेगा। तो मीडियन के लिए सबसे पहले डेटा को अरेंज कर लो आप बढ़ते क्रम में। तो सबसे छोटा डेटा अपने पास दस है, दस के बाद पंद्रह है, ओके दस हो गया, पंद्रह हो गया, पंद्रह के बाद देखिए यहाँ पर पच्चीस है, पच्चीस के बाद आपके पास पैंतीस है, पैंतीस के बाद आपके पास तिरालीस है, तिरालीस के बाद आपके पास पैंतालीस है, तिरालीस हो गया, पैंतालीस हो गया, और पैंतालीस के बाद आपके पास छियालीस है। टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात सेवन डेटा हो गए हैं। अब आपको सबसे पहले क्या निकालना है, मीडियन निकालना है। तो मीडियन देखिए बीच का डेटा हो जाएगा यहाँ पे, तो मीडियन अपने पास में कितना हो जाएगा, थर्टी फाइव इसकी मीडियन हो जाएगी। ओके, अब <clears throat> mean deviation from the median, तो सारे डेविएशन निकाली तो पैंतीस में से दस आपके पास में, थर्टी फाइव में से टेन गए आपके पास में, देखिए तो कितना आएगा, थर्टी फाइव में से टेन गए ट्वेंटी फाइव, प्लस थर्टी फाइव में से पंद्रह गए तो कितना बन जाएगा, बीस बच जाएगा। फिर कितना बच जाएगा ये, ये आपके पास में पैंतीस में से पच्चीस गए तो दस बच जाएगा।
ओके, देन 43 में से 35 गए, क्योंकि आपको मॉड ही लेना है तो प्लस में ही लेना है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, है ना। 43 में से 35 गए तो आठ पाँच तेरह यानी आठ बज जाएगा, यहाँ कितना हो जाएगा 10 बज जाएगा, और यहाँ कितना हो जाएगा 11 बज जाएगा, और divided by total number of data कितने हैं 7 है। तो अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, तो 10 और 10 20 और 20 और 20 40 हो गया ये। ओके, 40 के बाद <clears throat> देखिए 11 और 8 19, 19 और 25, तो 25 में 19 ऐड करिए, 9 5 14 की 4, कैरी आ गई 1, 2 1 3 1 4 44, और यहाँ पर कितना हुआ था 20 20 40 हो गया था, तो ये 40 हो गया था, तो ये हो गया 84। ओके, सो 84 है और डिवाइड बाई कितना करना है 7 करना है, तो आंसर कितना आएगा 12 आएगा। तो आंसर इसका 3 होना चाहिए। चलिए चेक करते हैं। तो आंसर नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 111 का आंसर नंबर 3 आना चाहिए। ओके, आंसर शीट में बिल्कुल सही है, आंसर नंबर 3 आया, बट देखिए यहाँ पर स्टूडेंट ने क्वेश्चन नंबर 2 का यहाँ पर आंसर नंबर 2 करके आए हैं। मतलब ये एग्जाम प्रेशर है और ऐसे प्रेशर को डील करने के लिए केवल एक ही तरीका कि आप मॉक टेस्ट लगाइए। इसके अलावा और शायद कोई तरीका मेरी समझ में नहीं है कि ऐसे एग्जाम प्रेशर को कैसे सॉल्व किया जाए। आप मॉक टेस्ट लगाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इस टाइप के क्वेश्चन कैसे सॉल्व होंगे। ओके, अदरवाइज ये गलतियाँ होती रहेंगी। इसका करेक्ट आंसर कितना आया है, 12 इज द करेक्ट आंसर। तो यहाँ पर जो डिफरेंस आएगा वो 12 आया हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। देखिए, if sum of the two non zero number is 6, the minimum value of the sum and their reciprocal is. दो, तो ये मैक्सिमा मिनिमा का क्वेश्चन है अपने पास में। Sum of the two non zero number is 6, तो आपके पास क्या है x plus y equal to आप 6 ले लीजिए। ओके, और आपसे क्या पूछा जा रहा है इसके बाद में, आपसे पूछा जा रहा है कि if x plus y equal to 6 है, the minimum value of sum of their reciprocal. तो आपसे मिनिमम वैल्यू मान लीजिए कि आप रेसिप्रोकल को आर फंक्शन मान लेते हैं, तो आपसे पूछा जा रहा है one upon x plus one upon y की मिनिमम वैल्यू क्या होगी। ओके, मिनिमम वैल्यू, तो सबसे पहले इसको फंक्शन को एडजस्ट कीजिए। So r is equals to one upon x plus one upon y, तो वन अपॉन एक्स प्लस वाई की जगह कितना आ जाएगा सिक्स माइनस एक्स। आप इसको सिंप्लीफाई थोड़ा कर सकते हैं। देखिए आप यदि <clears throat> r इक्वल्स टू इस, इसका एलसीएम ले लें यहाँ पे, तो सिक्स माइनस एक्स प्लस में कितना हो जाएगा x, और नीचे हो जाएगा सिक्स एक्स माइनस एक्स का स्क्वायर। ठीक है, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, कितना बच गया आपके पास में six upon six x minus x का स्क्वायर। ओके, अब आपको पता है कि मैक्सिमा मिनिमा के लिए आपको क्या करना पड़ता है, इसको डिफरेंशिएट करना पड़ता है। तो डिफरेंशिएट करने के लिए इसको एक काम मैं कर सकता हूँ, देखिए इसको आप पूरे को टी भी ले सकते हो, तो यदि डायरेक्टली करूँ मैं d r by d x तो कितना आ जाएगा, देखो माइनस वन अपॉन, तो माइनस सिक्स अपॉन <clears throat> इस पूरे को मैं लिख देता हूँ minus six into one upon six x minus x का पूरे का क्या बन जाएगा, होल स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है ना। तो ये हो गया, और फिर इसका सिक्स एक्स का कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, और माइनस का कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए आपके पास में क्या है कि आपको इसको ज़ीरो के इक्वल कराना पड़ेगा, तो नीचे वाले पार्ट से तो कुछ फ़ायदा होने वाला नहीं है, तो six minus two x equal to zero, okay. तो six minus two x equal to zero, तो टू एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, सिक्स, तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया, थ्री। तो I hope कि जो थ्री पर ही मिनिमम वैल्यू निकलेगी, तो ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, हमको मिनिमम वैल्यू निकालनी है। तो एक्स इक्वल टू थ्री होगा तो वाई इक्वल टू भी थ्री होगा, तो रेसिप्रोकल की minimum value one upon three plus one upon three, answer आ रहा है टू अपॉन थ्री। तो मैं चेक करता हूँ आंसर शीट में इसका आंसर क्या है। वन हंड्रेड ट्वेल्व का मैं जो सजेस्ट कर रहा हूँ आंसर सी सजेस्ट कर रहा हूँ, वन हंड्रेड ट्वेल्व का सी बिल्कुल सही है। वन हंड्रेड ट्वेल्व का answer number three is the correct answer, okay. Two upon three ही करेक्ट आंसर आया। चलिए देखते हैं, तो यहाँ पर भी टू अपॉन थ्री ही लगाया है स्टूडेंट ने, so this is correct, okay, three is the correct answer. चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है equation of the tangent to the curve y equal to x plus sine x cos x at x equal to pi by two. तो x equal to pi by two पर <clears throat> आपको टेंजेंट का इक्वेशन चाहिए, तो मैं कहूँगा पहले आप इस कर्व को थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लो। x plus एक काम करो, यहाँ टू का मल्टीप्लाई करोगे और टू का नीचे डिवाइड कर दोगे तो ये टू हो जाएगा और ये हो जाएगा sine x cos x, okay. तो ये क्या बन जाएगा आपके पास में, y is equal to x plus one by two sine two x, okay. अब आप क्या करिए, इसको आप डिफरेंशिएट कर दीजिए, d y by d x कर दीजिए, तो इसका कितना आ जाएगा अपने पास, x का वन हो जाएगा और one by two sine two x का कितना होता है, कॉस टू एक्स इंटू कितना हो जाएगा टू, टू से टू कैंसिल कर दीजिए, तो d y by d x हमारे पास कितना आ गया, कॉस ऑफ टू एक्स आ गया, ठीक है। अब देखिए आपके पास में जो वैल्यू किस पर टेंजेंट निकालना है, x equal to pi by two पर, तो पुट कर दीजिए, तो cos of two into pi by two, two से टू कैंसिल हो गया, कॉस पाई कितना आ गया माइनस वन। अब चलिए पुट करिए, तो क्या है हमें निकालना है टेंजेंट फॉर्मूला होता है टेंजेंट का y minus y one equal to m into x minus x one, ये फॉर्मूला हुआ करता है। तो y माइनस वाई वन, देखिए वाई वन क्या होगा, मतलब आपके पास स्लोप तो वन आ चुका है, x माइनस एक्स की जगह कितना आपका पाई बाई टू है, x equal to pi by two आप यहाँ पे पुट कर दो, है ना, तो आपके पास x कितना बचेगा, यहाँ y कितना बचेगा, पाई बाई टू बचेगा। तो y minus pi by two is equal to, है ना, कितना आ जाएगा, y minus pi by two equal to x minus pi by two. तो यदि इसको मैं, एक मिनट एक मिनट एक minute, at x equal to pi by two बोला जा रहा है ना, तो y minus y one equal to M into x minus x one, m की वैल्यू तो माइनस वन आ चुकी है। ओके राइट, ठीक है, m की वैल्यू माइनस वन है हमारी। तो यदि मैं इसको सॉल्व करता हूँ, चलिए इसको सॉल्व कर दूँ मैं, तो क्या आ जाएगा देखिए यहाँ पे थोड़ा सा कहीं ना कहीं इसमें x दिया ही नहीं है, ये कैसे हो सकता है, x दिया नहीं है तो ये कैसे काम चलेगा। x equal to pi by two पे, cos two pi by two पे कुछ गड़बड़ हो रही है क्या? Two y equal to x, x का कोई टर्म ही नहीं है। एक बार देखिए इसको फिर से करते हैं, क्योंकि हमारे जो सोल्यूशन में x की टर्म आ रही है मगर इसमें आंसर में कहीं भी x नहीं है, तो ये हमें थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। ओके चलिए, तो इसको मैं फिर से एक बार बनाता हूँ, सॉल्व क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ, देखते हैं। देखिए कैसे करते हैं। सबसे पहले देखिए आपको क्या चाहिए, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट चाहिए, है ना, और आपको जो टेंजेंट का पॉइंट दे है, दे रखा है, तो टेंजेंट का पॉइंट कितना है, x equal to pi by two. तो सबसे पहले y निकाल लो। Okay, x equal to pi by two पर आप y निकाल लीजिए, तो y is equal to कितना हो जाएगा, pi by two plus sine pi by two cos pi by two. तो cos pi by two zero होता है, तो y इक्वल टू कितना आ गया, पाई बाई टू आ चुका है। ओके अब ठीक है, अब चलिए इस पर हम d by d x निकालते हैं। तो d by d x निकालने के लिए इसको मैं सॉल्व करता हूँ, तो d by d x is equals to x का हो गया one. Okay, sine x cos x को मैं एक काम करता हूँ, साइन एक्स कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन आप प्रोडक्ट रूल से करेंगे तो क्या आएगा, चलो प्रोडक्ट रूल ही लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है। Sine x into cos x का कितना हो जाएगा, माइनस साइन एक्स, ठीक है ना, और फिर प्लस का कॉस एक्स इंटू कितना हो गया अपने पास में, cos x into cos x, यानी कि one plus cos square x minus sine square x, यानी कि cos of two x directly लिख दूँ। ओके, कुछ गलती हुई थी पिछली बार, समझ में आ गया। तो देखिए one plus cos of two into pi by two, यहाँ से टू से टू कैंसिल, तो कितना आ गया one minus one that is equal to zero. Okay okay, तो यहाँ पे जो स्लोप आ रहा है वो जीरो आ रहा है। अब क्या बनेगी equation, y minus y one equal to slope कितना है zero, x into x minus x one, इसको जीरो हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो y माइनस वाई की वैल्यू कितनी आई है, pi by two equal to zero, तो answer y equal to pi by two यानी टू वाई इक्वल्स टू पाई। तो ऑप्शन नंबर सी आना चाहिए यहाँ पर आंसर की फॉर्म में। 113 का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट है, 113 का ऑप्शन नंबर थ्री भी किया है स्टूडेंट ने यहाँ, तो correct answer equals to option number three. चलिए क्वेश्चन नंबर 114 की तरफ चलते हैं। कह रहा the diameter of a circle is increasing at a rate of one centimetre per second. देखो मतलब डायमीटर की रेट दी गई है, मतलब D capital D upon, sorry इसको D capital D upon D T, diameter की रेट दी गई कितना, one centimetre per second. Okay, when its radius is pi, When its radius is pi, find the the rate of increase in area. आपको एरिया में इंक्रीज बताना है। देखो एक चीज़ समझो यहाँ पे आप कि d कितना होता है, टू आर होता है ना, d अपॉन d कितना होता है, two r equals to d t equals to कितना है, वन सेंटीमीटर पर सेकेंड है। तो यहाँ से टू कांस्टेंट है तो इधर नीचे जा सकता है बड़े आराम से। तो ये rate of change of radius आ चुकी है one by two centimetre per second. हमको किसका रेडियस निकालना है, एरिया का। तो एरिया इक्वल टू कितना होता है, पाई आर स्क्वायर होता है ना जी, पाई आर स्क्वायर है। तो अपन चलो इसका rate of change of area निकालते हैं। तो पाई आर स्क्वायर को अपन क्या करेंगे, डिफरेंशिएट कर देंगे। तो d A by d t is equals to कितना हो जाएगा, पाई है इंटू टू आर आएगा और यहाँ d r by d t आ जाएगा। कब बोला है रेडियस, जब समय रेडियस पाई है, तो यहाँ पे पाई है इंटू टू पाई कर दो और d r by d t कितना है, वन अपॉइंट टू है। चलो बहुत बढ़िया, टू से टू काट दिया, आंसर कितना आ जाएगा, पाई स्क्वायर। तो ये ऑप्शन नंबर वन देखता हूँ मैं सही कर, सही है कि गलत है। 114 का option number one absolutely correct, okay. और यहाँ भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर वन ही किया तो इसे फुल मार्क्स मिल जाएँगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए 115, इसको बहुत लोगों ने छोड़ा होगा क्योंकि अप्रॉक्सीमेशन सिलेबस से भी हट गया था काफ़ी दिनों से। ओके देखिए 33 की पावर वन बाई फाइव की आपको अप्रॉक्सीमेट वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले यहाँ पर ये देखो कि ये किसके नियरेस्ट है, तो 33 की पावर वन बाई फाइव, ओके, तो इसे लिखा जा सकता है 32 प्लस वन की पावर वन बाई फाइव, ओके। तो ये क्या हो गया, ये हो गया x प्लस डेल्टा x की होल पावर वन बाई फाइव। तो यहाँ पे x कितना आ गया आपका, 32 आ गया, और डेल्टा x आपका कितना आ गया, डेल्टा x आ गया आपका वन, ठीक है ना। अब देखिए क्या करना पड़ता है हमको, हमारे पास एक फॉर्मूला होता है d y by d x है ना, d y by d x equal to delta y into delta x, ठीक है ना, इस तरीके से। तो जो डेल्टा वाई की वैल्यू निकलती है वो कितनी निकलती है, d y by d x into delta x. अब आपके पास जो फंक्शन बना है, जो आपके पास फंक्शन बना हुआ होगा, क्या बनाएगा function, y is equal to x की पावर वन बाई फाइव बनेगा फंक्शन। तो d y by d x निकाल लेते हैं, कितना हो जाएगा, एन एक्स की पावर एन माइनस वन, तो n one upon five x की power one upon five minus one, तो वन अपॉन फाइव एक्स की पावर माइनस का फोर बाई फाइव, ठीक है ना, तो माइनस का फोर बाई फाइव इंटू कितना हो गया डेल्टा एक्स। ये क्या आ रहा है, ये डेल्टा वाई आ रहा है, ठीक है ना, ये डेल्टा वाई आ रहा है। और चलिए तो अब इसको पूरा का पूरा सॉल्व कर दीजिए। तो देखिए वन अपॉन फाइव है और x की power minus four by five, x आपके पास कितना है, टू है, x आपके पास कितना है, टू है, तो टू की पावर माइनस फोर अपॉन कितना, फाइव, ठीक है ना, टू की power minus four upon five.
ये हो गया x plus delta x, और डेल्टा x की वैल्यू आपके पास कितनी है, डेल्टा x की वैल्यू आपके पास में वन है, ठीक है ना। डेल्टा x की वैल्यू आपके पास में कितनी है, वन है। अब आपको वैल्यू निकालनी है, कैसे निकालेंगे देखिए, सबसे पहले आप जो है इसको नीचे ले जाइए, one upon five, one upon five कर लीजिए, ओके, इंटू टू की पावर, एक बार मैंने गलती तो नहीं करी ना एक्स में, वन अपॉन, बिल्कुल सही है। तो और यहाँ पे इसको नीचे ले जाएंगे तो कितना बन जाएगा, वन अपॉन, <clears throat> देखिए एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ x की वैल्यू थर्टी टू है भाई, यही तो गलती हो रही थी। X की वैल्यू कितनी है, थर्टी टू है, टू नहीं है, तो ये कितना हो गया, ये हो गया थर्टी टू की power four by five into one. चलो सब कुछ सही है, तो वन अपॉन फाइव, और ये देखो कितना आ जाएगा, थर्टी टू, थर्टी टू कितना होता है, थर्टी टू का पावर फिफ्थ रूट कितना हो जाएगा, टू, और टू का पावर कितना हो गया, सिक्सटीन हो गया, तो ये कितना आ गया, एक बटे अस्सी, ओके, एक बटे अस्सी हो गया है। एक बटे अस्सी कितना हुआ करता है, एक बटे अस्सी देखो कितना हुआ करता है, एक बटे अस्सी इस तरीके से निकालोगे, one by two twenty into one by four, है ना, एक इस तरीके से निकाल लो। तो वन बाई फोर कितना होता है, zero point two five, zero point two five और टू इंटू टेन, तो जीरो पॉइंट टू फाइव का आधा, जीरो पॉइंट टू फाइव का आधा कितना होता है, जीरो पॉइंट वन टू फाइव हुआ करता है। जीरो पॉइंट टू फाइव का जो आधा हुआ करता है जीरो पॉइंट वन टू फाइव हुआ करता है, और इसको डेसिमल डिवाइड कर दोगे टेन का तो कितना हो जाएगा, zero point zero one two five. बहुत बढ़िया। अब आपको क्या चाहिए है, अब आपको चाहिए है y finally, है ना, तो ये कितना होता है, y is equals to f of x plus delta x, ये हुआ करता है आपके पास में। ओके, सो आपको y निकालना है, तो जो y आएगा आपके पास वो किस तरीके से आएगा, देखिए f of x plus delta x, तो क्या आएगा y, जो आपका ओरिजिनल था वैल्यू जो था आपके पास में, कितना था वैल्यू आपके पास में, two f of x plus delta x, ठीक है। एक एक मिनट, इसको आप ऐसा समझिए, आप ऐसा समझिए कि y is equal to क्या होता है, एफ एक्स होता है, तो y plus delta y is equal to f of x plus delta x, ऐसे समझिए आप, ठीक है ना इसको। तो y plus delta y is equal to f of x plus delta x। अब आपको फाइनली y की वैल्यू चाहिए है, आपको फाइनली जो है किसकी वैल्यू चाहिए, y की वैल्यू। तो y is equals to f of x plus delta x और माइनस का डेल्टा y, ये वैल्यू आपका निकलेगा। चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं, तो ये कैसे सॉल्व होगा देखिए, हाँ तो देखिए यहाँ पे इस स्टेप में हमको जाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूज हुए हम। तो आपको केवल किसकी वैल्यू निकालनी है, f of x plus delta x की वैल्यू निकालनी है, जो कि आपका कितना है, ऊपर जो दिया गया है आपके पास में कितना, थर्टी टू, थर्टी थ्री की power one by five, yes, तो थर्टी थ्री की पावर वन बाई फाइव। तो y is equal to f x आपने कितना मान लिया था, आपने मान लिया था थर्टी टू की पावर वन बाई फाइव, जो कि बन गया था टू, और प्लस डेल्टा वाई आपने कितना निकाला है, zero point zero one two five, I think so, yes, zero point zero one two five, zero point zero one two five. तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, two point zero one two five. तो इसका आंसर जो होना चाहिए, आई बिलीव इसका answer two point zero one two five four वाला ऑप्शन होना चाहिए। चलिए चेक करते हैं कि क्वेश्चन नंबर 115 का चार ऑप्शन बिल्कुल सही है, 115 का चार ही सही है, two point zero one two five. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, टू की power three and minus one अब डिविजिबल है, तो ये तो बहुत ही आसान है, एन की वैल्यू डाल दो आंसर आ जाएगा। तो टू की पावर एन की वैल्यू वन, तो टू की पावर थ्री माइनस कितना हो जाएगा वन, तो आठ में से एक गए, कितना हुआ सात, तो सात जो है आठ से डिवाइड नहीं होगा, नाइन से नहीं होगा, सिक्स से नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर इसका टू होना चाहिए। ओके, कौन सा नंबर क्वेश्चन है, 116 का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर टू ही सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, Seema has two coins which appear identical in purse. She knows that one is fair and another is two-headed. Okay, she taken one out, toss it and gets a head. The probability that coin was fair. Okay, उसने आपको निकालना है कि Seema has two coins which appear identical in her purse, ठीक है ना। She knows that one is fair and other is two-headed. तो एक फेयर है और एक टू हेडेड है। She taken out one, toss it and gets a head. उसने एक को निकाला है और हेड प्राप्त कर लिया है। Probability that coin was fair, मतलब यहाँ पर बेस थ्योरम का कहीं ना कहीं कहीं कंसेप्ट लगने वाला है। क्वेश्चन नंबर 117 है। ओके, तो चलिए आइए इसको हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए आइए देखिए यहाँ पर ये अपन ने सोल्यूशन बना दिया है। करेक्ट आंसर इसका वन बाई थ्री आ रहा है। ओके, आंसर शीट में मैं आपको देख के बताता हूँ कि इसका करेक्ट आंसर क्या है। सो क्वेश्चन नंबर 117, 117 का करेक्ट आंसर वन है, बिल्कुल सही है। देखिए कैसे किया गया है यहाँ पे, सबसे पहले आपके पास में देखिए क्या खींचना आपको, सबसे पहले आपको कॉइन निकालना है। तो Seema had two coins which appear identical in her purse, तो पर्स में उसके दो सिक्के पड़े हुए हैं, तो अगर आप पहले को निकालोगे तो प्रोबेबिलिटी कितनी होगी वन बाई टू, और दूसरे को निकालोगे तो प्रोबेबिलिटी कितनी होगी वन बाई टू। तो for coin one probability is equal to one by two, coin two के लिए प्रोबेबिलिटी वन बाई टू है। अब कह रहा है कि taken one out one toss it and gets a head, अब क्या है वो हेड प्राप्त करती है, तो कॉइन वन में हेड आए उसकी प्रोबेबिलिटी वन बाई टू, मगर जो कॉइन टू है वो डबल हेडेड है तो उसमें हेड आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, वो तो वन ही होगी। अब कह रहा है अगर वो हेड प्राप्त कर लेती है तो फेयर कॉइन होने की प्रोबेबिलिटी मतलब हेड प्राप्त करने के बाद फेयर कॉइन हो मतलब वो कौन सा कॉइन होगा, वो फर्स्ट कॉइन होगा सी वन। तो अपन ने कंडीशनल प्रोबेबिलिटी बना दी यहाँ पे। Okay, P C one upon H equal to कितना हो जाएगा, देखो P C one into P H by C one. Okay, और यहाँ पे कितना हो जाएगा P C one into P H by C one plus P C two into P H by C two. इसको सॉल्व कर लिया मैंने तो आंसर मेरे पास कितना आ चुका है, one by three is the correct answer. चलिए देखते हैं, तो यहाँ पर स्टूडेंट ने थ्री लगाया है जो कि बिल्कुल गलत होगा। ओके, टू बाई थ्री नहीं है, इनकरेक्ट है। करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, वन बाई थ्री। तो ये देखिए, ये भी मतलब एक बड़ा क्वेश्चन था थोड़ा सा, मतलब कि यहाँ पे धैर्य की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि बेस थ्योरम जो होती है ना, बेस थ्योरम के क्वेश्चन लगाने के लिए आपको बहुत पेशेंस चाहिए। अगर आपने थोड़ी सी भी गलती करी तो बेस थ्योरम तो फिर सही हो ही नहीं सकती भाई, इसलिए अच्छे से ध्यान रखिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, if the probability of that a person is not swimmer is zero point three, तो प्रोबेबिलिटी मान लो नॉट स्विमर है तो Q is equals to कितना मान लिया, नॉट स्विमर को अपन ने कितना मान लिया 0.3, और स्विमर की कितनी हो जाएगी one minus zero point three that is equal to zero point seven. अच्छा ठीक है, the probability that five person, five person out of five person four are swimmer, तो आपको बताना है कि प्रोबेबिलिटी निकालनी है कितने स्विमर होने की, चार लोगों के स्विमर होने की, कितने में से, पाँच में से। तो फार्मूला जानते हैं आप लोग क्या होता है, एन सी आर पी की पावर are और क्यू की power N minus R, binomial distribution का फार्मूला होता है। तो एन सी आर यहाँ पे कितना आ जाएगा, five C four, zero point seven के स्विमर कितने हैं, फोर हैं, जीरो पॉइंट सेवन आएगा फोर पावर लेके, और जीरो पॉइंट थ्री लेके कितनी एक पावर आएगी, तो इसका आंसर डी होना चाहिए। 118 का ऑप्शन नंबर डी देखते हैं, बिल्कुल सही भी है और करा भी यहाँ स्टूडेंट ने डी ही है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या है, एक सौ, एक सौ इसका फोर है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। ठीक है, ओके। क्वेश्चन कह रहा है A and B are two event such that P equal to 0.25 and P B equal to 0.50। The probability that both happening together is 0.14। Probability that both A and B are not happening. ठीक है, बहुत बढ़िया, मतलब नॉट हैपनिंग की इवेंट निकालनी, तो सबसे पहले आपको टोटल की निकालनी पड़ेगी, और both are A and B are not happening, तो दोनों के ना होने की प्रोबेबिलिटी आपको निकालनी है। ठीक है ना, दोनों के ना होने की प्रोबेबिलिटी। तो सबसे पहले आप क्या निकाल लीजिए, आपको आपको यूनियन निकालना पड़ेगा। ठीक है ना, आपको यूनियन निकालना पड़ेगा, क्योंकि एक्चुअली आपको प्रोबेबिलिटी किसकी निकालनी है, ना ए का होना और ना बी का होना। सो आप इसको लिख सकते हो प्रोबेबिलिटी ए यूनियन बी का बार, दैट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, universal minus probability A union B. फिलहाल प्रोबेबिलिटी है तो ये यूनिवर्सल की जगह यहाँ पे वन आएगा। ओके, तो देखिए चलिए सबसे पहले यूनियन निकालना है, तो प्रोबेबिलिटी ए यूनियन बी निकाल लीजिए आप, कितना आएगा देखिए आपके पास, that is equal to probability of A zero point two five plus probability of B यानी कि जीरो पॉइंट फाइव जीरो और माइनस टुगेदर की जीरो पॉइंट वन फोर, तो ये कितना हो गया, ये हो गया zero point seven five minus zero point one four. Okay, आ, ये कितना हो गया देखिए छः, पाँच में से चार गए एक हो गया, पाँच सात में से एक गए सिक्स हो गया, तो जीरो पॉइंट सिक्स वन हो गया। अब वन में से आप जीरो पॉइंट सिक्स वन को माइनस कर दीजिए तो कितना आएगा, पॉइंट थर्टी नाइन आएगा। ओके, चलिए चेक करते हैं इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, 119 का ऑप्शन नंबर सी।
119 का आंसर नंबर थ्री बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर है आंसर नंबर थ्री। यहाँ स्टूडेंट ने भी थ्री ही दिया है तो बिल्कुल वन मार्क्स मिलेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन सिंपल क्वेश्चन है, the value of tan inverse cos x one minus sine x. तो टेन इनवर्स, अब देखिए कॉस एक्स को क्या लिखा जा सकता है, कॉस एक्स को यहाँ लिखा जा सकता है cos square x by two minus sine square x by two, okay. और वन माइनस साइन एक्स को क्या लिखा जा सकता है, वन माइनस साइन एक्स को लिखा जा सकता है cos x by two minus sine x by two का होल स्क्वायर, ओके। चलिए तो यहाँ से हो गया है टेन इनवर्स, ये हो गया cos x by two plus sine x by two, cos x by two minus sine x by two, तो cos x by two minus sine x by two cancel हो जाएंगे, ऊपर बचेगा cos x by two plus sine x by two और नीचे बच जाएगा cos x by two minus का साइन एक्स बाई टू, ये बचेगा। तो टेन इनवर्स, एक काम कीजिए यहाँ से आप जो है कॉस को डिवाइड कर दीजिए, तो ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा one plus tan x by two और ये बन जाएगा one minus tan x by two. तो टेन इनवर्स, ये अंदर क्या लिखा हुआ है, ये अंदर लिखा हुआ है tan of pi by four plus x by two लिखा हुआ है। तो टेन से टेन कैंसिल, आंसर कितना आ गया pi by four plus x by two. तो ऑप्शन इसका जो है 120 का कितना होना चाहिए, ऑप्शन इसका आपके पास में 120 का ऑप्शन नंबर थ्री होना चाहिए। चलिए देखते हैं 120 का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है, ओके। 120 का option number three correct answer, student ने भी यहाँ पे सही किया हुआ है, correct answer option number three आया है यहाँ हमारे पास। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला question, if A B C are unit vector such that A plus B plus C equal to zero then the value of A dot B, B dot C, C dot A. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये तो, सिंपल क्वेश्चन है वेक्टर का, अल्ट्रा सिंपल क्वेश्चन। स्क्वायर कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, देखिए स्क्वायर कर दोगे तो ये बन जाएगा A square plus B square plus C square, okay, plus two common ले लो, A dot B plus B dot C plus C dot A, ये आपको निकालना है, इक्वल टू कितना चलेगा, जीरो चलेगा। ये देखो ये वेक्टर है, वेक्टर वेक्टर का स्क्वायर क्या होता है, उसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर होता है, सबके सब क्या है वन है, तो ये one plus one plus one कितना हो जाएगा, three plus two times of A dot B plus B dot C plus C dot A equal to कितना जीरो। तो थ्री इधर जाएगा तो हो जाएगा टू अपॉन में चला जाएगा, तो आंसर कितना आएगा माइनस थ्री बाई टू। तो ऑप्शन इसका सी होना चाहिए वन ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही ऑप्शन मैंने चेक कर लिया है, ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट है। So done, answer equal to हो जाएगा कितना, थ्री हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन तो बहुत ही मतलब बच्चों वाला क्वेश्चन दे दिया है। देखिए the position vector of the point which divides this and this externally in the ratio two ratio three. देखो इंटरनली नहीं है एक्सटर्नली है, तो कैसे करोगे आप यहाँ पे, एक्सटर्नली के लिए क्या होता है, ए, मतलब कि सेकंड वाला रेशियो पहले वाले वेक्टर के साथ और फर्स्ट वाला रेशियो सेकंड वाले वेक्टर के साथ और बीच में माइनस साइन आता है। तो इसको मैं कैसे करूँगा, three times of four vector A plus vector B, बीच में माइनस जरूर लगाना, और two times of vector A minus two vector B और होल डिवाइड बाई कितना टू प्लस थ्री यानी कि फाइव होता है। तो थ्री इंटू फोर कितना हो गया ट्वेल्व ए प्लस हो गया कितना थ्री बी माइनस का टू ए और प्लस का कितना हो गया फोर बी डिवाइड बाई कितना हो गया फाइव हो गया। ओके, तो ट्वेल्व में से टू ए गए कितना हो गया ये टेन ए बन गया है और three B plus four B कितना हो गया है अपने पास सेवन बी हो गया और अपॉन में कितना फाइव है। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, कुछ गलती तो नहीं हुई है कहीं पर, आंसर तो मैच हो नहीं रहा है। हाँ गलती क्या हुई, देखिए यहाँ पे मैंने रेशियो में प्लस कर दिया, देखिए यही गलती हो गई है। तो रेशियो में क्या होगा टू माइनस थ्री होगा, है ना, टू माइनस थ्री। तो यहाँ पे टू माइनस थ्री यानी कितना आ जाएगा माइनस वन। तो करेक्ट आंसर देखिए यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे अपॉन में फाइव। देखो जिसमें अपॉन में फाइव रख रहा है वो तो हो ही नहीं सकता क्योंकि वो इंटरनल रेशियो वो एक्सटर्नल रेशियो कहला जाएगा, है ना। और अब आपके पास में एक्सटर्नली डिवाइड करने को बोला गया है, एक्सटर्नली डिवाइड करने को बोला गया है, तो seven A ten A plus seven vector B हमारे पास में आ रहा है, ठीक है, ten A plus seven vector B. और ओके, तो एक थिंक यहाँ पे देखिए माइनस आ रहा है, बस ये प्रॉब्लम हो रही है, बट मैच करने को डी ऑप्शन मैच कर रहा है क्योंकि बाकी तो कोई है नहीं। ओके, सो अब यहाँ पे एक्सटर्नली रेशियो डिवाइड करने को बोला गया, तो क्वेश्चन देखते हैं 122 का, 122 का ऑप्शन नंबर फोर दिया गया है, बिल्कुल सही है। सो 122 का ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट है। तो ये देखिए इसका मैंने कहा इतना सरल क्वेश्चन है, बट इसके बाद भी ये जो है बच्चे ने गलत कर दिया है, वन ऑप्शन लगा दिया है, मतलब ये एग्जाम प्रेशर होता है, ठीक है ना। अब अपन को दिख रहा है साफ साफ कि, कि यहाँ पर क्लियर दिख रहा है कि ये आंसर है, बस एक माइनस साइन आ रहा है आई थिंक सो कि यहाँ पे टू माइनस थ्री है क्योंकि रेशियो तो M one minus M two ही जाएगा, तो माइनस साइन एक आ रहा है, उसको शायद मिसप्रिंट हो गया जो भी होगा, ये शायद मैं देख लूँगा एक बार। तो आ, मतलब यहाँ पे ये आंसर आ रहा है, उसके बाद भी गलती करके आया बच्चा, मैंने ये एग्जाम प्रेशर है, इतना इजी क्वेश्चन है, क्योंकि मालूम क्या हुआ है इसमें बच्चे ने, इसमें बच्चे ने एक्सटर्नल नहीं देखा, बाह्य नहीं देखा, एक्सटर्नल नहीं देखा होगा। अगर एक्सटर्नल देख लेता तो ये गलती बिल्कुल नहीं होती। एक्सटर्नली डिवीज़न करने की बात कही गई, तो क्वेश्चन को पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पढ़िए, नहीं तो ऐसी गलतियां बहुत होती हैं, मतलब बड़े एग्जाम्स में तो मान लीजिए होती हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, projection of this on this, तो बहुत ही सिंपल है, इसका इसके साथ डॉट प्रोडक्ट कर दो और नीचे वाले का मॉड डिवाइड कर दो, तो one into minus one minus one, दूसरा minus two into plus two कितना हो जाएगा, माइनस का फोर हो जाएगा, और फोर इंटू टू कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। तो ऊपर कितना आ गया, आठ में से पाँच, यानी कि ऊपर आ, तीन हो गया ना यार, ठीक है ना। और नीचे इसका मॉड देखते हैं सेकंड वाले का, चार चार आठ एक नौ, तो ये कितना हो गया, नौ का मॉड कितना आएगा, थ्री आएगा। तो आंसर क्लियर दिख रहा है कि जो प्रोजेक्शन अपना आ रहा है वन आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर टू होना चाहिए इसका। चलिए चेक करता हूँ मैं, वन ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है, वन ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर टू ही सही है। यहाँ पे भी स्टूडेंट ने टू लगाया है, so it will be, he will be given four full marks one. चलिए अगला देखिए क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपको इसको लिखना है कि आपको तोड़ करके, तो इसको आप बढ़िया इसको आप ओपन कर दो, तो I cap cross J cap कितना होता है, ओके, तो आई इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दो तो I cap cross J cap कितना हो जाएगा, के कैप हो जाएगा, plus I cap cross K cap कितना होता है, माइनस जे कैप होता है, ध्यान से, plus J cap cross K cap कितना होता है, आई कैप होता है। ओके, और J cap cross I cap कितना होता है, जे के बाद आई तो मतलब ये हो जाएगा माइनस के कैप। फिर के कैप और आई कैप, के के बाद आई गया है तो कितना आ जाएगा जे कैप, और K cap cross J cap तो कितना हो जाएगा माइनस आई कैप। चलिए तो ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, सारे कैंसिल हो गए, आंसर कितना आ गया जीरो। तो इसका आंसर टू होना चाहिए। 124 का मैं चेक करता हूँ, करेक्ट आंसर है option number two is the correct option. Okay, यहाँ भी स्टूडेंट टू किया है, इसको फुल मार्क्स मिलेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 125 देखते हैं कि the rth term of the expansion this is without x, मतलब कि कह रहा आर की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए आरथ टर्म आपको बता रहा है कि आरथ टर्म जो एक्सपेंशन का उसकी वैल्यू जो है विदाउट एक्स है। तो भाई जो आरथ टर्म होता है टी आर, ओके, वो कितना हुआ करता है, टी आर जो होता है दैट इज इक्वल टू होता है N C R minus one, okay, N C R minus one और है ना, और ए की power N minus R, A की power N minus R plus one और, और यहाँ पे कितना हो जाएगा ए की power N minus R plus one और बी की पावर कितना होता है, बी की पावर होता है आर माइनस वन। तो इस कंसेप्ट को यूज़ करके आपको सबसे पहले लगाना पड़ेगा। तो चलिए देखिए यहाँ पे कह रहा था आर्थ टर्म, तो आर्थ टर्म तो ये मैंने बना लिया है, ओके। चलिए तो कह रहा कि जो आर्थ टर्म है वो इसका एक्सपेंशन का विदाउट एक्स है, जो इसका आर्थ टर्म ये दिया गया है उसका विदाउट एक्स है, तो आपको आर्थ निकालना है, ठीक है ना। तो देखो इसको एक तो तरीका आप इतने कॉम्प्लिकेटेड तरीके से कर सकते हो, दूसरा तरीका ये है कि आप आर प्लस वनथ टर्म भी लेकर के कर सकते हो, ठीक है ना। मतलब किससे है, मतलब तो आपको उस टर्म से है ना जिसके पास की, जिसके पास जो है टर्म की संख्या बतानी कौन सा टर्म है। तो आप, मैं कहूँगा कि बेटर इसको आप जो है आर प्लस वन लेके करो तो आपकी टेंशन कम रहेगी, ठीक है ना, उसमें आपकी गलतियाँ होने के चांसेस कम रहेंगे। तो आप इसको जो है आर प्लस वन लेकर के कीजिए, तो मैं ऐसा कहूँगा। चलिए तो मैं आर प्लस वन लेके करा रहा हूँ। तो आर प्लस वन टर्म जो होता है दैट इज इक्वल्स टू होता है कितना, एन सी आर ए की पावर एन माइनस आर और बी की पावर आर। तो खैर आपको क्या मतलब है यहाँ एन सी आर से मतलब नहीं है, आपको सीधे तो टर्म देखना है। तो टू एक्स स्क्वायर की पावर एन माइनस आर यानी बारह माइनस आर और बी यानी माइनस वन अपॉन एक्स की पावर कितना हो गया आर। तो देखो यहाँ से कितना आएगा, एक्स की पावर से मतलब रखो आप चौबीस माइनस टू आर और यहाँ से कितना आ जाएगा एक्स की पावर हो गया माइनस आर. तो ये कितना हो गया, एक्स की पावर हो गया चौबीस माइनस थ्री आर. ओके, तो यहाँ से थ्री आर चौबीस minus three R equal to zero, क्योंकि कांस्टेंट के लिए चौबीस minus three R equal to zero, तो थ्री आर इक्वल टू चौबीस यानी आर इक्वल टू कितना आ गया, एट आ गया। आपसे कह रहा आर की वैल्यू एट होगी, बट आपको टर्म जानना है ना, तो टर्म क्या होगा, आर प्लस वन। कह रहा the rth term, rth term, तो टर्म कौन सा है, आर प्लस वनवा टर्म है, तो आंसर इसका नाइन होना चाहिए। तो वन ट्वेंटी फाइव का आंसर बिल्कुल सही है, नाइन आंसर है। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर जैसे स्टूडेंट ने टू लगा दिया है, क्योंकि उसने आर की वैल्यू लिख दी, वो गलती हो गई। ये देखिए कितना ज़्यादा कन्फ्यूज़न क्रिएट कर दिया और बच्चे ने टू लगा दिया यहाँ पे। तो ऐसी गलतियाँ होती एग्जाम में। ओके, जब आप इसको आके करोगे तो आपको बड़े आराम से ये बनेगा, बट एग्ज़ाम का प्रेशर ही लाजवाब होता है, इसीलिए उसको परीक्षा बोला जाता है, ठीक है। तो चलिए यहाँ तक अभी करेंगे, इसके बाद हम अगले में लेके आएंगे अगले वीडियोस में इसका बाकी का सोल्यूशन। कैसा लगा आपको सोल्यूशन जरूर कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिएगा। Thank you so much for being with Lokesh sir.